नमस्कार दोस्तों, एक ये भी एक्सप्रेसवे है जिस पर आज मैं सफर कर रहा हूं और एक वो भी एक्सप्रेसवे है जिस पर कल प्रधानमंत्री मोदी वायुसेना के विशेष विमान से उतरे। इस एक्सप्रेसवे की बुनियाद रखी गई थी आज से करीब करीब 14 साल पहले 2007 में मायावती की सरकार ने, और शुरुआत हुई 2012 में। तो करीब करीब 9 साल पहले नोएडा आगरा एक्सप्रेसवे की शुरुआत हुई थी। उस दौर में जब ये एक्सप्रेसवे बना था और इस पर लोगों ने सफर करना शुरू किया था तो उनके लिए एक तजुर्बा था, शानदार कई लेन की ये सड़क और दिल्ली आगरा की दूरी को जो 5 से 6 घंटे लगते थे उसको समेटकर 1.5 से 2 घंटे में इस एक्सप्रेसवे ने कर दिया। ये परिकल्पना मायावती की थी। एक वो भी एक्सप्रेसवे है जो आगरा से लखनऊ को जोड़ता है, जो 2016 से चालू है। उस एक्सप्रेसवे की परिकल्पना AkhileshYadav ने की और दिल्ली से लखनऊ की दूरी जो 10 से 12 घंटे में पूरी होती थी, अब 5 से 6 घंटे में आराम से पूरी हो सकती है। कई बार आप दिल्ली से लखनऊ अगर फ्लाइट से जाना चाहें तो दिल्ली से एयरपोर्ट जाना, एयरपोर्ट पर 1.5 घंटे इंतजार करना, फिर फ्लाइट पकड़ना, फिर वहां से लखनऊ अमौसिया हवाई अड्डे से बाहर जाना, वो सफ़र आपको 5 घंटे में तय होगा। हवाई जहाज़ से वो सफ़र आप दिल्ली से लखनऊ 5 साढ़े 5 घंटे में जा सकते हैं, 6 घंटे अधिकतम, 5 घंटे में भी जा सकते हैं। 500 किलोमीटर का सफ़र है और दिल्ली से लगातार एक्सप्रेसवे है। तो जब यूपी में ये दो एक्सप्रेसवे पहले से है, तो कल जो एक्सप्रेसवे जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी ने किया, वायुसेना के विमानों ने करतब दिखाए, कई जंगी जहाज एक्सप्रेसवे को टच करके और आसमान की तरफ उड़ चले। वायुसेना के विशेष विमान C-130 Hercules से प्रधानमंत्री उतरे। देश को ऐसा संकेत देने की कोशिश की गई, ऐसा संदेश देने की कोशिश की गई कि ऐसे एक्सप्रेसवे की परिकल्पना किसी सरकार ने की ही नहीं, देश में कहीं है ही नहीं, यूपी में तो बिल्कुल नहीं है। लेकिन दरअसल दोस्तों, वायुसेना के विमानों की लैंडिंग की भी बात करेंगे तो लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे पर भी वो सारे विमान जो कल टच एंड गो कर रहे थे Purvanchal Expressway पर, वो सारे विमान अक्टूबर 2017 में, आज से 4 साल पहले, जगुआर, मिराज, सुखोई 130, सुखोई और C-130, ये सारे विमान इस एक्सप्रेसवे पर भी, आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर भी करतब दिखा चुके हैं। फर्क यह है कि अब जिस एक्सप्रेसवे की बात हुई वो प्रधानमंत्री मोदी का कार्यकाल है, योगी मुख्यमंत्री हैं, प्रोपेगेंडा मशीनरी पूरी सरकार के साथ है। जो मोदी कहेंगे वो यकीन आप करेंगे या लोग करते हैं, ऐसा एक माहौल बनाया गया है। इसलिए लगा कि ऐसी अद्भुत चीज बनी है जो कभी इस मुल्क में पहले किसी सरकार ने सोची नहीं। तो ये तो दो एक्सप्रेसवे की बात। अब जो कल कुछ कहा मोदी ने, आज के अखबारों की सुर्खियां हैं। मेरे हाथ में आज दिल्ली से छपने वाले 12-13 अखबार हैं और मैं यूपी की यात्रा पर निकला हूं। अलग अलग जिले में जाऊंगा। जो सिलसिला दिवाली की छुट्टियां और कुछ वजहों से टूट गया था, वो सिलसिला फिर से शुरू कर रहा हूं चुनाव तक, अगले 3.5-4 महीने तक। और क्या तस्वीर यूपी की बन रही है वो बताऊंगा। लोगों के मन में क्या चल रहा है, क्या सवाल है, महंगाई क्या मुद्दा है, बेरोजगारी क्या मुद्दा है, विकास के जो बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं, बड़े बड़े गुब्बारे फुलाए जा रहे हैं और अखबारों में विज्ञापनों के शक्ल में 6-6 पन्नों में विकास के जो एक आयाम गढ़े जा रहे हैं, उसकी हकीकत क्या है वो भी बताऊंगा। लेकिन जरा एक्सप्रेसवे की बात, कल प्रधानमंत्री मोदी ने जो बहुत कुछ कहा, एक्सप्रेसवे को विकास के नए पैमाने पर कसते हुए एक बड़ी मिसाल उन्होंने बताई कि ऐसा किसी ने सोचा नहीं, विकास का नया अध्याय लिखा। साथ में यह कहा कि एक्सप्रेसवे से जुड़े जिलों में न सिर्फ नए उद्योग लगेंगे बल्कि यहां सब्जियां, दुग्ध उत्पादन मंडियां लगेगी और इसके लिए 21 उद्योग चिन्हित भी कर लिए गए। ये भी कहा कि लाखों करोड़ के उद्योग और विकास के अवसर सृजित हो जाएंगे उस एक्सप्रेसवे बनने से, उसके चालू होने से, जिसका उद्घाटन उन्होंने कल किया। अब सवाल तो ये अखिलेश यादव पहले उठा रहे हैं कि उन्होंने पूर्वांचल एक्सप्रेस की परिकल्पना भी की थी, उद्घाटन भी किया था, रूट में थोड़ा फेर बदल करके, और उसके बाद उन्होंने कहा भी कि फीता लखनऊ से आया, कैंची दिल्ली से आया और खिंचम खिंचाई करके, और उसके बाद योगी सरकार ने एक्सप्रेसवे पूरा किया और उसके बाद उसका श्रेय लिया। लेकिन चलिए, राजनीतिक बयानबाजी के बीच एक बात तो सच है कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की परिकल्पना अखिलेश यादव ने की थी। अब बात आती है कि जो कल प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, अगर सिर्फ एक्सप्रेसवे बन जाने से विकास के सारे पैमाने पर वो तमाम जिले जो 9 से 11 जिले उस एक्सप्रेसवे से, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे से लगते हैं, अगर विकास के तमाम पैमानों पर वो 9-11 जिले बहुत बेहतरीन काम करते हुए अग्रसर हो जाएंगे तो उसमें कितने साल लगेंगे ये बाद की बात है। अभी फिलहाल ये कह देना कि किस उद्योग चिन्हित कर लिए गए। तो सवाल ये है कि दिल्ली से नोएडा से आगरा, आगरा से लखनऊ, अब लखनऊ से आगे, दिल्ली से आगरा के, नोएडा की ही बात करें, नोएडा से आगरा तक जहां एक्सप्रेसवे पहले से है 500 किलोमीटर और मोदी सरकार के 7 साल से ज्यादा, योगी सरकार के 4.5 साल से ज्यादा। अगर योगी सरकार की बात करें, यूपी में इनकी सरकार है, तो यह सवाल पूछा जाना चाहिए कि 4.5 साल में नोएडा से लखनऊ के बीच जो एक्सप्रेसवे पहले से है, उस एक्सप्रेसवे के दोनों तरफ जो दर्जनों जिले दोनों एक्सप्रेसवे के आसपास है कनेक्ट, जिन जिलों को ये एक्सप्रेसवे करता है, वहां कितने उद्योग धंधे लग गए, कितने कारखाने लग गए, अंबानी और अडानी की कितनी फैक्ट्रियां लग गई। और अगर यहां नहीं लगी तो क्या वो सब इंतजार कर रहे थे कि Yogi Adityanath के राज में Purvanchal Expressway पूरा होगा, प्रधानमंत्री मोदी हरकुलस विमान से वहां उतरेंगे, हवाई जहाज और एयरफोर्स के विमानों का करतब देखेंगे, देश भर में वो एक इवेंट की तरह चैनल पर दिन भर प्रसारित होगा और उसके बाद वहां से विकास की वो पटकथा लिखी जाएगी जिस पटकथा के तहत 11 जिलों में उद्योग धंधों की बारिश हो जाएगी और हर घर में रोजगार ऐसे मिलेगा जो जिसे सिर्फ इंतजार था पूर्वांचल एक्सप्रेस के बनने का। और यह सवाल इसलिए मौजूद है क्योंकि अगर सिर्फ एक्सप्रेसवे से उद्योग धंधे लग जाते हैं और विकास की रफ्तार बहुत तेज हो जाती है, एक्सप्रेसवे होना जरूरी है, इसको दूसरे अर्थ में ना लीजिए, लेकिन चूंकि एक सड़क बनाकर और सड़क को दिखाकर शोकेस करके, और वो भी वायुसेना के विमानों की लैंडिंग या टच एंड गो करा करके, और उसके बाद ये बताना और दिखाना कि यहां अब उद्योगों की कतार लग जाएगी, तो ये सवाल मौजूद है कि फिर उद्योगों की कतार नोएडा से लेकर लखनऊ तक क्यों नहीं लगी? या कहीं ये वजह तो नहीं कि इस सड़क, इस एक्सप्रेसवे का निर्माण मायावती के राज में हुआ, नोएडा से आगरा या आगरा से लखनऊ अखिलेश के राज में हुआ, इसलिए यहां 22 दूनी 44 में बोलूंगा, क्योंकि 22 वहां लगते तो ये लंबा है 500 किलोमीटर, वो 340 किलोमीटर, 22 वहां लगते तो यहां तो कम से कम 30-35 लगने चाहिए थे। तो क्या इसलिए नहीं लगे क्योंकि पिछली दो सरकारों ने ये एक्सप्रेसवे बनाया? ये कहने में पैकेजिंग बहुत अच्छा लगता है जब सरकार इस तरह की बात करती है और प्रधानमंत्री मोदी इस तरह की बात करते हैं और चुनाव 4 महीने बाद होना है। जब ये एक्सप्रेसवे, आगरा एक्सप्रेसवे शुरू हुआ था, मैं तो तारीफ करूंगा, जितनी भी तारीफ की जाए मायावती की कम है। क्या से 2007, 14 साल पहले नोएडा और आगरा एक्सप्रेसवे की परिकल्पना मायावती ने की, तो सबसे पहले उत्तर प्रदेश में किसी ने शानदार सड़क की परिकल्पना की तो मायावती थी, और उसके बाद उसको आगे अगर बढ़ाया तो AkhileshYadav ने बढ़ाया, आगरा से लखनऊ। आज अगर कुछ अखबारों की हेडलाइन है जिसके तहत जोड़कर बताया जा रहा है कि कैसे दिल्ली से बिहार तक सड़क का फास्ट रूट मिला, पूर्वांचल एक्सप्रेस पर प्लेन से उतरे मोदी, तो दिल्ली से बिहार तक अगर सड़क का फास्ट रूट मिला या दिल्ली से गाजीपुर तक अगर फास्ट रूट मिला, या दिल्ली से आजमगढ़ तक अगर फास्ट रूट मिला, या दिल्ली से प्रयागराज तक अगर फास्ट रूट मिला, तो क्या ये सिर्फ उस Purvanchal Expressway से मिला? या लखनऊ पहुंचने का जो रास्ता जो 12 घंटे का था थकाऊ, उस रास्ते को 5 घंटे बनाकर आसान किया दो सरकारों ने, मायावती और AkhileshYadav ने। क्या श्रेय मायावती और AkhileshYadav को नहीं जाता है कि उस राह को जो लखनऊ तक पहुंचाया उसको आगे चलिए योगी राज में भी किया गया 341 किलोमीटर। लेकिन यह कहकर एक मिनट में खारिज कर देना कि पिछली सरकारों ने कुछ नहीं किया, जैसे बार बार कहते हैं कि देश में 70 साल में कुछ नहीं हुआ, नेहरू ने कुछ नहीं किया, इंदिरा गांधी ने कुछ नहीं किया, किसी सरकार ने कुछ नहीं किया। और तो और वाजपेयी सरकार जो 98 से 2004 तक रही 6 साल, उन सरकारों ने भी कुछ नहीं किया। और तो और यूपी में कल्याण सिंह की सरकार रही, राजनाथ की सरकार रही, किसी ने कुछ नहीं किया। जो किया प्रधानमंत्री मोदी ने देश में किया और जो किया मुख्यमंत्री योगी ने प्रदेश में किया। वैसे ही जैसे कंगना रनावत ने कह दिया कि 2014 के बाद आजादी मिली, तो ये वही मानसिकता है, वही मानसिक अवस्था है जिसमें ये बताने, समझाने, आपके जहन में इंजेक्ट करने की कोशिश होती है कि देश में 2014 से पहले कुछ नहीं हुआ। दरअसल कंगना रनावत अकेली नहीं है, उस मोदी फोबिया की एक किरदार है और वो किरदार अगर ऐसे बोलती है और उसके बोले को लाखों करोड़ों लोग जस्टिफाई करते हैं, जिसमें बहुत सारे इंटेलेक्चुअल, राइट विंगर्स, बीजेपी के नेता, वो सब लोग शामिल हैं, तो समझिए एक मानसिक अवस्था है। उसको सिर्फ ये मत कहिए कि कंगना रनावत मूर्ख है, बेवकूफ है या ऐसे उसने बोल दिया। नहीं, ये सोची समझी एक साजिश है, मैं कहूंगा रणनीति नहीं, साजिश है कि 2014 के पहले के भारत को, 2014 के पहले के विकास को, 2014 के पहले की सड़कों को, 2014 के पहले की फैक्ट्रियों को, हर चीज को खारिज करके कहें कि भारत में विकास का जो पैमाना गढ़ा गया, विकास के जो गलीचे बिछाए गए, विकास के जो रेड कारपेट बीजेपी शासित राज्यों में बिछाए गए, वो सिर्फ मोदी के आने से हुआ। यही कोशिश है। अब हम पूर्वांचल एक्सप्रेस के दौरान जो कल प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि यूपी में रोजगार के रास्ते खुले, और उसके बाद कैसे रोजगार के रास्ते खुले उन्होंने बहुत कुछ कहा, और उसके बाद उद्योग धंधे बहुत यूपी में अब आने वाले हैं, प्रधानमंत्री मोदी के भाषण से कम से कम यही लगता है। लेकिन एक तरफ योगी है जो बार बार कह रहे हैं 3.25 करोड़ लोगों को रोजगार दे दिया, और यूपी में रोजगार इतना बड़ा सवाल है कि जहां भी गांव में जाता हूं बेरोजगारों की फौज मुझे मिलती है। और मैं बार बार वीडियो में कह चुका हूं कि अगर यूपी में 3.25 करोड़ लोगों को रोजगार मिल गया सरकार के दावे के मुताबिक 4.5 साल में, तो किसी भी घर में बेरोजगार नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए था। आबादी जहां 22 करोड़ है वहां जाहिर है 22 करोड़ लोग बेरोजगार नहीं है। तो बड़े बड़े दावे करके अखबारों में विज्ञापन देकर और एक ऐसा माहौल बनाया जा रहा है जिससे आप मति भ्रम के शिकार हो। इंद्रधनुष की तरह एक मृग तृष्णा रची जा रही है, माफ करें इंद्रधनुष गलत शब्द है, एक मृग तृष्णा रची जा रही है। उस मृग तृष्णा में आपको लगे कि अरे इसके पहले तो कुछ हुआ ही नहीं। कल प्रधानमंत्री मोदी ने 11 जिलों के विकास की राह खुलने की बात करते हुए जो बोले, कभी सोचा नहीं था कि यहां एक दिन प्लेन से उतरूंगा। तो भाई, और किसी अखबार की मैं हेडलाइन ये भी देख रहा था कि मोदी पहले प्रधानमंत्री हुए, हाँ मोदी देश के पहले पीएम जिन्होंने सुपर हरकुलस विमान से एक्सप्रेसवे पर लैंडिंग की। अब इसमें फर्क क्या है कि 2017 में जो मैंने बताया कि C-130 globe master 2017 में भी एक्सप्रेसवे पर आगरा लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे पर टच एंड गो करके चला गया। उस समय उनका 3 घंटे का एयर शो था। कोई होता प्रधानमंत्री मोदी ही चाहते तो उस समय भी उतर के एक बार मुआयना कर सकते थे, लेकिन उन्होंने अगर आज इस एक्सप्रेसवे पर ऐसे लैंडिंग की, इसका मतलब ये नहीं है कि ऐसा एक्सप्रेसवे नहीं था या एक्सप्रेसवे पर विमानों ने करतब नहीं दिखाए या विमानों का वो शो, वो प्रदर्शन, वो शानदार जो आपने कल एक 3-4 घंटे का वो इवेंट देखा, वो पहले रचा नहीं जा सकता था, ऐसा नहीं। तो ये मोदी काल की कहानी है। और 3.5 किलोमीटर की एयर स्ट्रिप पर उतरे 30 विमान, और उसके साथ कितने संदेश हैं, जितने संदेश इस एयर स्ट्रिप के बनने से या 3.5 किलोमीटर के उस सड़क पर जो हवाई जहाज़ों का करतब है उससे, या ये इस तरह का जो बना एक्सप्रेसवे उससे अखबारों की सुर्खियां रंगी पड़ी है। Purvanchal Expressway पर हेलीपैड, इलेक्ट्रॉनिक वाहनों के लिए चार्जिंग स्टेशन, हर 100 किलोमीटर पर होंगे रेस्तरां, पंप। अब ये हेडलाइन देखिए। और जिस एक्सप्रेसवे पर मैं जा रहा हूं, मायावती के कार्यकाल का बनाया हुआ 2007 से 2012, ये सब चीज़ तो यहाँ भी है। यहाँ भी ऐसे ही रेस्तरां है, पेट्रोल पंप है, चार्जिंग स्टेशन यहाँ भी होगा, नहीं तो बन रहा होगा। अब इसमें और उसमें क्या फ़र्क है? फ़र्क यह है कि प्रधानमंत्री मोदी वहाँ उतरे, फ़र्क यह है कि प्रधानमंत्री मोदी ने भाषण देकर बड़ी बड़ी बातें की, फ़र्क यह है कि योगी राज में हुआ। बाकी इस एक्सप्रेसवे उस एक्सप्रेसवे जो यहाँ से आगरा से आगे है उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। खैर, अब सवाल उठता है पूर्वांचल का, जो बात कही जा रही है कि पूर्वांचल में चूंकि 9-10 जिले जो हैं वो बीजेपी के लिए बहुत अहम है और पूर्वांचल में जिसे ज़्यादा सीटें मिलती है उसकी सरकार बनती है। चाहे 2007 में मायावती की बात करें, चाहे 2012 में AkhileshYadav की बात करें, चाहे 2017 में बीजेपी की बात करें। और पूर्वांचल के वो जिले जो जिनका जिक्र प्रधानमंत्री मोदी ने भी किया और जो जिले आगे अंबेडकर नगर, सुल्तानपुर, मऊ, आजमगढ़, गाजीपुर और आसपास के जो भी इलाके जिले हैं वो पिछड़े भी हैं पश्चिमी यूपी की तुलना में अगर देखेंगे, चूंकि पश्चिमी यूपी के किसान भी अगर हैं, किसानी भी जो करते हैं, उनकी आर्थिक स्थिति, उनकी माली स्थिति वहाँ से बेहतर है और थोड़ा दिल्ली से नज़दीक है, एनसीआर से सटा है, उसका भी फर्क पड़ता है। तो वहाँ की स्थिति बेहतर हो, सरकारों को बेहतर काम करना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है, प्लानिंग होनी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ऐसा लग रहा था कि बस सब इसी का इंतजार हो रहा था, जैसे एक्सप्रेसवे बनेगा उसी के बाद आगे होगा। 4.5 साल का हिसाब जब देने का वक्त आया तो आपने एक फिर मुंगेरी लाल की तरह एक हसीन सपने दिखा दिए और अब आप मुंगेरी लाल की तरह आप उस हसीन सपने के उस बड़े से गुब्बारे में आप हर वो चीज देख रहे हैं जो अब होने वाला है। आपको अगर आप जो जादूगरनी होती है पुरानी फिल्मों में, कई फिल्मों में, विदेशी फिल्मों में भी देखने को मिलता है, एक ऐसा गोल सा कुछ होता है, उसमें वो सब कुछ देख लेती है। तो ये ऐसा एक गुब्बारा बनाया गया जिसमें आप उस गुब्बारे में, काल्पनिक गुब्बारे में आप सब कुछ देखिए कि ये सब आप पूर्वोत्तर में सब हो जाएगा क्योंकि एक्सप्रेसवे हो गया है। मेरा मकसद सिर्फ ये था कि हर सरकार के कामकाज को खारिज करके और ये बताना कि जो भी काम हुआ है सिर्फ हमारी सरकार ने किया है, वो एक तरह से उस किए पर मिट्टी पोतने की तरह है जो पिछली सरकारों ने भी किया, और बुनियाद कहीं पीछे से खड़ी होती चलती है। आज भी जब अभी नेहरू के लिए जिस ढंग से 2 दिन सोशल मीडिया पर कैंपेन और मुहिम चलाई गई, जब भी बात होती है भाई देश की बुनियाद उस 17 साल में नेहरू के कार्यकाल में रखी गई, जब देश में आईएम से लेकर और एम्स से लेकर और तमाम इंजीनियरिंग कॉलेज, सिंदरी का कारखाना और ना जाने क्या क्या लंबी फेहरिस्त है जो नेहरू के काल में, जब देश बहुत बुरे दौर में था, जब आज़ाद मुल्क हुआ था लेकिन खजाना खाली था, तब जो कुछ किया उस सबको मिटा के फिर बात होती है 70 साल में कुछ नहीं हुआ, जो हुआ 2014 से हुआ। तो अब ये कल कम से कम भाषण में वही सब कल एक बार दिखाने की कोशिश हुई। मोदी ने कहा सड़कें नहीं थी, राहजनी होती थी, गांव-गांव नई सड़कें बन रही है, 4.5 साल में 1000 किलोमीटर नई सड़कें बनी है, विकास का सपना साकार हो रहा है, रोजगार बनने से हजारों रोजगार का सृजन होगा। उसके बाद उन्होंने कहा कि यूपी में पहले सड़कों पर राह नहीं मिलती थी, कनेक्टिविटी बढ़ने से रोजगार के लाखों अवसर पैदा होंगे। अब दो चीज़ देखें कि यूपी में पहले राह नहीं मिलती थी, कनेक्टिविटी बढ़ने से रोजगार के अवसर पैदा होंगे। यही मैंने शुरू में भी कहा, इस कनेक्टिविटी का, रोजगार के अवसर का मुझे जरा हिसाब दीजिए कि दिल्ली से लखनऊ के बीच कितनी फैक्ट्रियां लग गई। और ये कुछ फैक्ट्रियां हम लोग देख लेते हैं कि ये 30, 40, 25 लग चुकी है, फिर हम देख लेंगे जब यहाँ लग गई तो अब जाहिर है पूर्वांचल के दोनों तरफ लगेगी, क्योंकि कहा गया कि 22 जगह चिन्हित किए गए। और अगर आपका यही इंतजार था कि पहले वहाँ बने और वहाँ 22 फैक्ट्री लगा देंगे या 22 ऐसे उद्योग धंधे लगा देंगे क्योंकि वो हमने बनाई और ये अखिलेश माया ने बनाई इसलिए यहाँ कुछ नहीं लगेगा, तो ये एक सौतेला व्यवहार, हालांकि इसका कोई मतलब नहीं। तो फिलहाल दोस्तों अब हम चल रहे हैं। अब ये सड़क एक्सप्रेसवे है, मैं कहूँगा शानदार एक्सप्रेसवे है, और यहाँ से फिरोजाबाद में जा रहा हूँ। आज फिरोजाबाद में रहूँगा, उसके बाद उसी इलाके में कुछ जगह होता हुआ कोशिश करूँगा लखनऊ तक पहुँचने का। और मैं कहूँ कि ये सिलसिला जो थम गया था फिर से शुरू कर रहा हूँ और हमारी आपकी मुलाकात होती रहेगी। आप चाहते हैं कि आपके इलाके में आऊँ तो आप मुझे मेल करें ajitanjum2022@gmail.com। और अगले वीडियो में मैं एक व्हाट्सएप नंबर भी दूंगा, आप चाहें तो उस व्हाट्सएप नंबर पर भी संदेश दे सकते हैं। वैसे मेरे सहयोगी का काम था कि व्हाट्सएप नंबर अभी दे देते तो मैं रिकॉर्डिंग में पढ़ देता, लेकिन ये थोड़ा भूलने वाले लोग हैं। कल ही हमने तय किया था व्हाट्सएप नंबर देंगे, सिर्फ पीछे बैठ के मुस्कुरा के मुंडी हिला रहे हैं उपेंद्र, कायदे से उनको व्हाट्सएप नंबर मुझे दे देना चाहिए था। और कायदे से इतनी देर से जो मैं बोल रहा हूँ प्रेजेंस ऑफ माइंड होगा तो इतनी देर में भी दे देते, लेकिन वो मुस्कुरा के इस पर भी वक्त गुजार दिया उन्होंने। और ये वक्त गुजार दिया, इसमें देखिए मैं बोलता जा रहा हूँ लेकिन वो व्हाट्सएप नंबर वो नहीं निकाल रहे, वो हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, लेकिन वो दिमाग इसके लिए चाहिए रफ्तार। तो फिलहाल हम एक्सप्रेस वे पर इस रफ्तार से आगे जा रहे हैं। अब वो उनको समझ में आया कि व्हाट्सएप नंबर निकालना है, लेकिन अब इस वीडियो को ख़त्म करना पड़ेगा क्योंकि निकालने में 4 मिनट लग सकता है अभी उनको। तो चलते हैं दोस्तों, आज तो मुलाकात होगी हमारी आपकी फिरोजाबाद में। नमस्कार।